हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल में। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक पहुँच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बताने वाली हूँ क्लींजिंग मिल्क के बारे में। क्लींजिंग मिल्क क्या है और यूज़ क्यों किया जाता है, और साथ ही साथ मैं Lustre papaya ultimate cleansing milk का रिव्यू भी शेयर करने वाली हूँ। तो पहले देने वाली हूँ रिव्यू, जो कि ये है Lustre papaya ultimate cleansing milk. इसको मैंने मीशो से परचेज़ किया है। पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया, तो मुझे लगा कि इस प्रोडक्ट को क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। इसकी पैकिंग बहुत अच्छी है, इतनी सुंदर बॉटल दी गई है और आपको पंप डिस्पेंसर भी दिया गया है, जो कि यूज़ करने के लिए बहुत ही आसान होता है। तो बात करते हैं इसकी यूज़ की, तो यहाँ पर दिया गया है ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और ये मेकअप रिमूव के लिए भी यूज़ होता है। ये प्रोडक्ट आपको रिफ्रेशिंगली क्लीन करता है। ये प्रोडक्ट आपको मिलता है सिक्स हंड्रेड एम एल और गाइज इसमें विटामिन ई है। विटामिन ई हमारे स्किन को प्रोटेक्ट, नरिश एंड सॉफ्टन करता है। अब इसकी प्राइस की बात करूँ तो यहाँ पर जो एम आर पी दिया हुआ है टू नाइन्टी नाइन, लेकिन मुझे ऑनलाइन में थोड़ा बहुत डिस्काउंट में मिला, टू हंड्रेड रुपीज़ में मिला। और आप इसको आई कंटेक्ट का को अवॉइड करके यूज़ करना है। अब मैं आपको इस प्रोडक्ट के साथ मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस है बताऊं तो पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया, क्योंकि प्राइस के हिसाब से तो बहुत ही अच्छा है। टू हंड्रेड रुपीज़ में सिक्स हंड्रेड एम एल का प्रोडक्ट जो मिला तो इससे अच्छा और हो ही नहीं सकता। मैं इसे करीबन दो महीने से डेली नाइट में यूज़ कर रही हूँ। इसको यूज़ करने के बाद मुझे बहुत ही अच्छा रिफ्रेशिंग फील होता है। मैं नाइट में कोई फेस वॉश यूज़ नहीं करती, इसी क्लींजिंग मिल्क से अपने फेस पर पाँच मिनट तक मसाज करती हूँ और ठंडे पानी से फेस को वॉश करके डेली का सी टी एम रूटीन करती हूँ, चाहे मेकअप करूँ या ना करूँ। तो मेरे हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये एल स्किन टाइप है, इसे हर कोई यूज़ कर सकते हो। तो अब बात करेंगे क्लींजिंग मिल्क क्या होता है और इसे यूज़ क्यों करते हैं। क्लींजिंग मिल्क एक तरह का क्लींजर होता है जो हमारे चेहरे का मेकअप, धूल मिट्टी, गंदगी और बाकी की जो इम्प्योरिटीज़ होती है उसको साफ़ करने में मदद करता है। और साथ ही साथ ये आपके स्किन को सॉफ्ट एंड खूबसूरत बनाने में भी मदद करता है। क्लींजिंग मिल्क हमारे चेहरे के डेड स्किन सेल्स को साफ़ करता है और इसे कोई भी स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं। हम साबुन से अपने चेहरे को धोए तो चेहरा ड्राई और ख़राब भी हो सकता है, लेकिन क्लींजिंग मिल्क से ऐसा नहीं होता। क्लींजिंग मिल्क का यूज़ से आपका फेस मॉइस्चराइज और फ्रेश हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए यहीं पे ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं एक ऐसे ही नई वीडियो के साथ। आप आई होप आप लोगों को ये मेरा छोटा सा रिव्यू वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही नई वीडियो के साथ। तब तक रखें अपना ढेर सारा ख्याल। Bye bye, thank you for watching my video.